सभी किसान भाइयों का और डेयरी फार्मर्स का एक बार फिर स्वागत है हमारे YouTube channel MANN FARMS पे। फ्रेंड्स, आज हम अपने बुल सीरीज़ के नेक्स्ट बुल को लेके आए हैं, जो कि एक IMPORTED JERSEY BULL है, यूएसए इम्पोर्टेड, और इस कंपनी का बुल है वो है WORLD WIDE SIRES का। आज इस बुल के बारे में कंप्लीट डिटेल्स डिस्कस करेंगे, कितना इसका मिल्क है, मिल्क कैपेसिटी है, udder क्वालिटी कैसी है, प्रोडक्शन डाटा कैसा है। तो जितनी भी डिटेल्स होंगी वो सारी डिटेल्स आपको इस बुल के बारे में बताएँगे और कहाँ-कहाँ इसकी स्ट्रेंथ है और कहाँ-कहाँ इस बुल की वीकनेस है। तो वीडियो को एंड तक देखें जिससे कि आपको इस बुल के कंप्लीट डिटेल्स के बारे में पता चल सके। तो आइए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इस बुल का नाम है डिस्को और ये WORLD WIDE SIRES company का बुल है। इसका रजिस्ट्रेशन नंबर आप अपने स्क्रीन पे सामने देख सकते हैं और इसकी जो ब्लड लाइन है वो है चीज़ल, डेजलर और वैलेंटिनो। सायर जो इसका फादर है वो है शान मार हिलारियो चीज़ल और इसकी डैम है सनसेट कैनियन डेजलर एक्सीलेंट 90। तो इसकी जो डैम है, माँ है, वो बहुत ही ज़्यादा अच्छी है, जिसने सिर्फ 2 साल 11 महीने की एज में 305 दिन में 11,000 से ज़्यादा दूध दिया है 6.4% फैट के साथ। तो इसकी जो मदर है बुल की वो बहुत ही ज़्यादा अच्छे रिकॉर्ड और बहुत high fat वाली है। इसके बाद फ्रेंड्स इसका डेट ऑफ बर्थ है 2 जुलाई 2015, तो 7 साल से ऊपर का ये बुल हो चुका है। बीटा कैसीन प्रोटीन इसका ए वन ए टू है। डॉटर एवरेज भी इसकी अच्छी आ रही है, साढ़े नौ हज़ार से ऊपर, nine five nine two K G milk with four point seven percent fat. Fat थोड़ा अभी डॉटर्स में कम रिकॉर्ड किया गया है क्योंकि मदर का जो फैट था वो 6% से ऊपर था और डॉटर्स का जो फैट है वो 4.7% आ रहा है। उसके बाद इसके प्रोडक्शन डाटा की बात कर लेते हैं। प्रोडक्शन डाटा की जो फिगर्स हैं वो थोड़े माइनस में हैं। ये जो मिल्क ट्रांसमिटिंग एबिलिटी है माइनस थ्री फिफ्टी और जो प्रोटीन फैट भी है माइनस फोर्टीन और माइनस इलेवन। लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि ये आपके जो मदर है जो पे आप सीमन यूज़ करोगे जिस भी डैम पे, उसका मिल्क रिकॉर्ड कम कर देगा। एक्चुअली जो बाहर के स्टैंडर्ड्स हैं यूएसए के, उनका पहले ही जो एवरेज सेट है वो जर्सी के लिए भी बहुत ज़्यादा है, 9-10 हज़ार के जी पे। तो यहाँ पे तो जो जर्सी होंगी 20 किलो 25 किलो वाली जर्सी हैं, उनका भी ये काफ़ी मिल्क इंक्रीज़ करेगा। इसके बाद फ्रेंड्स इसका आगे देखते हैं फर्टिलिटी। फर्टिलिटी भी इसकी थोड़ी माइनस में है, डॉटर प्रेगनेंसी रेट और काउ कंसेप्शन रेट।
लेकिन जो इसकी हीफर कंसेप्शन रेट है, जब इस बुल की कोई हीफर आएगी तो वो बहुत जल्दी कंसीव कर सकती है, आपकी प्लस टू पॉइंट फोर है। लेकिन जैसे जैसे वो हीफर आगे लैक्टेशंस में बढ़ेगी तो थोड़ी सी जो काउ बनेगी, जब वो उसकी तब आपकी थोड़ी सी कंसेप्शन है वो हल्की कम हो सकती है, सिर्फ माइनस पॉइंट सिक्स है। इसके अलावा सोमेटिक सेल स्कोर 2.95 है, जो कि थ्री से नीचे है, तो वो भी काफ़ी अच्छा है। और प्रोडक्टिव लाइफ 3.5 है कि ये 3.5 मंथ्स एक्स्ट्रा प्रोडक्टिव रह सकती है अपने 305 दिन के लैक्टेशन पीरियड ख़त्म होने के बाद। इसके अलावा जर्सी अडर इंडेक्स बहुत ही अच्छा है, प्लस ट्वेल्व पॉइंट वन, जो कि 1649 डॉटर्स के ऊपर देखा गया है। तो इसकी जो अडर क्वालिटी है इस बुल की जो डॉटर्स की, वो बहुत ही ज़्यादा अच्छी आने वाली है, जिसकी रिलायबिलिटी भी अडर डाटा में 99% रिलायबिलिटी है और काफ़ी ज़्यादा डॉटर्स पे 1649 डॉटर्स पे ये अडर क्वालिटी देखी गई है। तो काफ़ी अच्छी इसकी अडर क्वालिटी आएगी। जो हमने लास्ट JERSEY BULL डिस्कस किया था शेडार का, उसमें यही एक बहुत बड़ी कमी थी, उसकी अडर क्वालिटी माइनस में थी। तो फ्रेंड्स, आपको इस बुल की कंप्लीट डिटेल्स दी है, अब अपने आप फार्म पे गायों के हिसाब से इस बुल को यूज़ कर सकते हो। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।